नमस्कार मित्रों, यह वीडियो जो है बहुत ही प्रासंगिक है, बहुत ही रिलेवेंट है। इसमें मैं दो चीज़ें कोरिलेट करूंगा। इसमें मैं मीना कुमारी जो कि एक मशहूर अदाकारा थी, उनकी ज़िंदगी और उनकी ज़िंदगी में जो उनकी निजी ज़िंदगी में जो बहुत से कष्ट रहे, वह सैंतालीस साल बाद उन कष्टों का निवारण कैसे हुआ और नरेंद्र मोदी जी की सरकार आई और उन्होंने मुस्लिम समाज की उस पीड़ा को समझा और उस कुप्रथा को कानून बनाकर उसे अवैध घोषित किया। जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel info highway India में। मैं अभी जो बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही प्रासंगिक है, इसे शुरू से लेकर अंत तक सुनिएगा। आप सभी जानते हैं कि मीना कुमारी एक ऐसी अदाकारा थी जिनका जिनकी अदाकारी जिन जिनकी शोहरत बड़े पर्दे पे जितनी उन्होंने शोहरत कमाई और उससे कहीं ज़्यादा उनकी निजी ज़िंदगी में बहुत से कष्ट थे। इस बात के जिक्र बार बार आते हैं और अपनी छोटी सी अवस्था में उन्होंने एक्टिंग की दुनिया में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट उन्होंने एंट्री कर ली थी। और इसके बाद बच्चों का खेल नाम की एक फिल्म आई थी जिसमें 14 साल की अवस्था से उन्होंने एज ए अभिनेत्री, बतौर अभिनेत्री पहली बार उन्होंने इसमें अपने करियर की शुरुआत की थी। निजी ज़िंदगी उनकी बहुत तकलीफ भरी थी और जहां उन्होंने छोटी सी ज़िंदगी में जब तक वो जिंदा रहीं तो उन्होंने जिस बुलंदी को टच किया, जिस बुलंदी को उन्होंने छुआ, उसकी आज भी लोग मिसाल देते हैं कि कम अवस्था में उन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया। और फिल्मी दुनिया में उन्हें चलता फिरता सिनेमा के नाम से जाना जाता था, क्योंकि उनकी एक्टिंग इतनी जीवंत होती थी कि हर कोई उनकी एक्टिंग का कायल हो जाता था। खासकर उन्हें सैडिस्टिक यानी कि जो ट्रेजेडी वाले जो मोमेंट होते थे उसकी एक्टिंग उन्हें करने को मिलती थी। हालांकि जहां अपनी खूबसूरती और अपने अदाकारी के लिए उन्होंने लोगों के दिल पे राज किया, वहीं उनकी ज़िंदगी किसी नरक से कम नहीं थी। अपनी ज़िंदगी पर, अपनी ज़िंदगी के गम को शेयर करते हुए उन्होंने एक बार कहा था कि मेरी ज़िंदगी किसी वैश्या से कम नहीं है। उनकी ज़िंदगी में बहुत तकलीफ थी और उन्हीं तकलीफ़ों को लेकर लास्ट में वह कम अवस्था, कम उम्र की अवस्था में ही इस दुनिया से विदा हो गई थी। बहुत मशहूर किस्सा उनका आता है, उनका विवाह, उनका निकाह हुआ था मशहूर डायरेक्टर और स्क्रीन राइटर kamal amrohi से। pakeezah फिल्म आपने देखी होगी या सुनी होगी, उसके गाने बहुत मशहूर थे किसी ज़माने में। तो kamal amrohi जो कि उनसे उम्र में लगभग चौंतीस से पैंतीस साल बड़े थे, उनसे उनका निकाह हुआ था। और kamal amrohi चूँकि अपनी व्यस्तताओं में रहते थे, तनाव में रहते थे, तो एक बार गुस्से में आकर उन्होंने मीना कुमारी को कह दिया तलाक तलाक तलाक। और इस कारण से, इस घटना के बाद से दोनों की ज़िंदगी के रास्ते अलग हो गए। लेकिन कुछ ही समय बाद kamal amrohi को अपनी इस गलती का एहसास हुआ और वो अपनी पुरानी ज़िंदगी में लौटना चाहते थे। लेकिन अब लौटना उनके लिए उतना आसान नहीं था, क्योंकि मजहब की बहुत सी प्रथाएं थीं, मजहब की बहुत सी दीवारें थीं। अब इसके लिए करना क्या था, तभी यह मुमकिन था जब मीना कुमारी को हलाला की प्रक्रिया से गुजारा जाता और उनका निकाह किसी से होता और निकाह होने के बाद वह उससे तलाक लेती, उससे हम बिस्तरी करती, वापस आती, तब यह कार्य संभव था। क्योंकि दोनों मिलना चाहते थे और दोनों अपनी ज़िंदगी में वापस आना चाहते थे, इसलिए kamal अमरोही ने इसकी योजना बनाई। kamal अमरोही ने zeenat aman के पिता amanullah khan को इस हलाला प्रक्रिया के लिए तैयार किया और हलाला के लिए मीना कुमारी एक दबे मन से, क्योंकि अब वो अपनी ज़िंदगी में वापस आना चाहती थी, किसी तरीके से तो तैयार हो गई। उनके साथ उनकी हमबिस्तरी हुई, उस, उसके बाद उनका तलाक हुआ। तलाक होने के बाद वह पुनः kamal अमरोही की ज़िंदगी में निकाह कर एज ए उनकी पत्नी वापस आ सकी। लेकिन उनके साथ जो यह हलाला की प्रक्रिया हुई थी, यह ज़िंदगी भर उनको कचोटती रही और अंदर से उन्हें यह झकझोरती रही, पीड़ा देती रही। और उनकी इस तकलीफ का जिक्र उनकी ऑटोबायोग्राफी में आता है, जिसमें लिखा हुआ है कि ऐसी भी क्या ज़िंदगी जिसमें मजहब के नाम पर जिस्म का सौदा करना पड़े। और यह तब, और मैंने अगर ऐसे किया है तो मेरी ज़िंदगी और एक वैश्या की ज़िंदगी में क्या फ़र्क है। इस तरीके की उनकी ज़िंदगी थी और ज़िंदगी में उनके बहुत से तकलीफ़ें थीं और इस तरीके से इन तकलीफ़ों को मन ही मन लेकर वह ड्रिंक की आदी हो गई। और और 1972 में, सन 1972 में 38 वर्ष की मात्र छोटी सी आयु में, जहां अपनी ज़िंदगी में उन्होंने अदाकारी से इतनी बुलंदियां टच की, वहीं बहत उन सन 1972 में 38 वर्ष की आयु में वह इस दुनिया को छोड़कर हमेशा के लिए चली गई। यह बहुत दुखद था कि एक मशहूर और इतनी खूबसूरत, इतनी अच्छी अदाकारा और इतनी तकलीफ़ और इतनी तकलीफ़ के बाद इतनी छोटी उम्र में अपनी ज़िंदगी को यहीं पूरा कर कर वह चली गई। लेकिन आपको मैं बताऊं कि जो तकलीफ़ थी उनके ज़िंदगी में वह वह हलाला को लेके थी, वह जो उनके साथ हुआ था और जो तीन तलाक की प्रक्रिया थी, आप इसको समझ सकते हैं कि तीन तलाक की प्रक्रिया मुस्लिम समाज की जो महिलाएं हैं उनको कितना मन ही मन धिक्कारती है, कितना मन ही मन उनको ग्लानि पैदा करती है, उनके मान सम्मान को कितना नुकसान पहुंचाती है। 1972 में मीना कुमारी इस इस, जी, इस जीवन को, इस ज़िंदगी को छोड़कर चली गई, लेकिन लेकिन इस दिशा में किसी भी सरकार ने कोई काम नहीं किया कि आखिर मुस्लिम समाज, जो कि मुस्लिम समाज का आधा हिस्सा जो इस तकलीफ से गुजरता है और जगह जगह इस चीज़ का विरोध होता है, और कैसे मतलब इस इस तकलीफ को दूर किया जा सकता है, लेकिन किसी भी सरकार ने इस पर ध्यान नहीं दिया। कभी किसी इससे संबंधित किसी प्रकार की फरियाद कोर्ट में नहीं पहुंची, लेकिन अंदर अंदर जहां सामाजिक सुधार हो रहा था तो कुछ समाज सेवी मुस्लिम महिलाएं इसके लिए आगे बढ़ती थी, लेकिन कहीं सरकार का साथ नहीं मिलता था, कहीं कोर्ट का साथ नहीं मिलता था, तो कहीं मुस्लिम समाज का साथ नहीं मिलता था। लेकिन जब सन 2014 में जब Modi सरकार आई तो Modi सरकार ने मुस्लिम समाज की महिलाओं के इस दर्द को बहुत गहराई से समझा और इस कुप्रथा को दूर करने के लिए प्रयास शुरू कर दिया। सन 1917 सन 2017 में, सन 2017 अगस्त में सुप्रीम कोर्ट में जब यह विषय चल रहा था तो सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रथा को असंवैधानिक घोषित कर दिया। सितंबर 2018 में Modi सरकार ने संसद में इसके लिए मुस्लिम महिला विवाह संरक्षण विवाह अधिकार संरक्षण अधिनियम अधिनियम अध्यादेश लाया। इसके लिए अध्यादेश कब लाया? उन्नीस सौ, दो हज़ार अठारह में अध्यादेश लाया और 2018 में अध्यादेश आया, लेकिन इसके बाद सरकार का टर्म पूरा हो गया। लेकिन जब दोबारा सरकार आई Modi सरकार, तो 2019 में, 2019 में इसको कानून बना दिया गया और संसद से कानून के रूप में इसे पास कर दिया गया। कानून बनकर जब ये सामने आ गया तो यह यह कुप्रथा जो मुस्लिम समाज की महिलाओं को अंदर तक झकझोरती थी, उन्हें कचोटती थी, यह प्रथा इसके बाद असंवैधानिक और अवैध घोषित हो गई और जिसको लेकर मुस्लिम समाज की महिलाओं में बहुत खुशी थी, बहुत जश्न का माहौल था और इस चीज़ को बहुत बड़े एहसान के रूप में मानती थी मुस्लिम महिलाएं कि, कि Modi सरकार ने उनके इस दर्द को समझा और इस दिशा में कार्य किया। जबकि मुस्लिम समाज में आज भी इसमें सामाजिक स्तर पर सुधार नहीं हो पाया है, लेकिन चूंकि यह प्रथा अब गैर कानूनी घोषित हो चुकी है, अवैध घोषित हो चुकी है, इसलिए अगर मामला सामने आता है तो मुस्लिम पुरुष ज़्यादातर करते क्या हैं कि फिर पत्नी के साथ सुलह कर लेते हैं। एक तरफ वह तीन तलाक करते हैं, दूसरी तरफ जब इसकी पैरवी नहीं हो सकती, क्योंकि अब अगर वह तीन तलाक के बाद अगर निकाह कराना चाहेंगे तो उनको हलाला की प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा। तो यह प्रक्रिया अगर मुस्लिम महिला के खिलाफ जाती है और वह कानून का सहारा लेती है तो ऐसी स्थिति में आ, मुस्लिम पुरुष को आ, कोर्ट आ, जेल की हवा खानी पड़ सकती है, उसको सजा हो सकती है इसके लिए। तो ऐसी स्थिति में बहुत से पुरुष जो कि चलाने की थोड़ी सी कोशिश करते हैं, जबकि यह गैर कानूनी घोषित हो चुकी, इस प्रथा को चलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब उन्हें कानून का डर लगता है तो वह सुलह कर जाते हैं। तो आपने देखा किस तरीके से यह जो दर्द मुस्लिम समाज की महिलाओं में था, जो देश में यह कुप्रथा थी, इसको किस तरीके से, मतलब इतने लंबे समय बाद मैंने किस्से का जिक्र किया कि मीना कुमारी पूरी जिंदगी जिस जिस गम जिस गम में डूबी रही, जिस दर्द जो दर्द उन्हें कचोटता रहा, जिससे वो ड्रिंक की आदी हो गई और उनका लीवर खराब हो गया। इसके बाद वो अड़तीस वर्ष की आयु में इस जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर चली गई, इस दुनिया से दूर चली गई। तो उनके इस दर्द को सैंतालीस साल बाद अगर किसी ने समझा तो वह Modi सरकार थी। Modi सरकार ने इसको प्रथा पर प्रतिबंध लगाया और इसको हमेशा के लिए समाप्त कर दिया। मुस्लिम समाज की महिलाएं इस चीज़ के लिए नरेंद्र Modi सरकार का एहसान मानती हैं। और यह कुछ मज़ेदार किस्सा था जो कि मैंने आपको कोरिलेट करके समझाया मीना कुमारी की ज़िंदगी से और मुस्लिम समाज, मुस्लिम समाज की बहनों की ज़िंदगी में जो एक ये यह यह प्रथा जो एक नरक की तरीके से उनकी सदमे और उनको जो कचोटती थी, वो किस तरीके से बदलते समय में नरेंद्र Modi सरकार के द्वारा इस, इसमें सुधार आया और इसको मैंने कोरिलेट किया। समझता हूँ कि आपको यह हमारे द्वारा जो प्रस्तुत की गई जानकारी है निश्चित रूप से अच्छी लगी होगी। आपको अगर हमारे द्वारा दी हुई जानकारी अच्छी लगे तो हमारे प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हो तो इसको इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक इस जानकारी को लोगों तक शेयर करें कि किस तरीके से यह कुप्रथा लोगों के जीवन को, मुस्लिम समाज की महिलाओं के जीवन को कैसे प्रभावित करती थी और दुख देती थी और आज इसमें कितना फर्क आ गया है। तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि मुझे मेरा मेरी यह प्रस्तुति, मेरा मेरे द्वारा दी हुई जानकारी आपको निश्चित रूप से अच्छी लगी होगी। फिर आते हैं कुछ ऐसी जानकारियों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मातरम।